नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स का ड्रीम जॉब होता है IFFCO AGT. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IFFCO AGT के बारे में। तो वीडियो को देखते रहिए इस इम्पोर्टेंट जॉब के बारे में कंप्लीट डिस्कशन के लिए। इफ़को यानी कि इंडियन फार्मर फर्टिलाइज़र कोऑपरेटिव एक कोऑपरेटिव कंपनी है जिसको शॉर्ट में इफ़को कहा जाता है। तो इसका AGT जॉब के लिए रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन क्या है? इस जॉब के लिए मिनिमम जो रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन है B S C A G from recognise university, M S C A G preferable. आपका minimum B S C A G degree होना चाहिए और वो भी किसी यू जी सी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। चार साल का फुल डिग्री होना चाहिए। एम एस सी ए जी अगर डिग्री है तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। मार्क्स कितना चाहिए? मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके पास होना चाहिए और वो भी हर एक सेमेस्टर में सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। किसी भी सब्जेक्ट में आपका बैक नहीं होना चाहिए। एस सी एस टी अगर है तो आपको मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होना चाहिए। एज लिमिट क्या होता है? इस जॉब के लिए अपर एज लिमिट कितना होता है, चलिए देख लेते हैं। इस जॉब के लिए अपर एज लिमिट होता है तीस साल यानी कि थर्टी इयर्स। लेकिन अगर आप एस सी एस टी या फिर ओ बी सी है तो आपको कुछ रिलैक्सेशन दिया जाता है। एस सी एस टी के लिए पाँच साल दिया जाता है और non creamy layer O B C को तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाता है as per government rules. Language, इसमें क्या लैंग्वेज आपको आना चाहिए एग्ज़ाम के लिए, तो देख लेते हैं। आपके रीजनल जो लैंग्वेज आपको लिखना, बोलना और पढ़ना आना चाहिए। अगर आपको हिंदी लैंग्वेज आता है तो आपको ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाएगा। हिंदी लैंग्वेज डिज़ायरेबल है। Read write speaking of regional language is very important. तो क्या लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है आपको पता चल गया होगा। इसके आगे हम जो टॉपिक के बारे में बात करेंगे बहुत ही इम्पोर्टेंट है और वो है जॉब टाइप, यानी कि आपको जॉब में क्या करना पड़ता है और कैसा आपका जॉब होता है। तो जॉब बेसिकली दो पार्ट में होता है। पहला आपका ट्रेनिंग होता है एक साल का, और ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद आपको जॉब में रिक्रूट किया जाता है। ट्रेनिंग के टाइम पे आपको एक साल एक डिस्ट्रिक्ट दिया जाता है और यहाँ पे आपको इंस्पेक्टर या फिर सुपरवाइज़र का पोस्ट दिया जाता है। ट्रेनिंग पीरियड में भी आपको Salary मिलता है, कितना Salary हम बाद में बता देते हैं। लेकिन और उसके बाद फील्ड वर्क जो किया जाता है आपका कंप्लीट होने के बाद आपको दो से तीन डिस्ट्रिक्ट को आपको इंचार्ज बना दिया जाता है Agriculture Graduate Trainee के तौर पे। और आपको इस टाइम पे इफ़को का जो इम्पोर्टेंट काम होता है वो आपको देखना पड़ता है। आपका कहाँ जॉब पोस्टिंग होगा होगा और कहाँ कहाँ आपका होगा, हम बाद में इसके बारे में चर्चा करेंगे।
तो हम देख लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, कैसे आपको सिलेक्ट किया जाएगा। सिलेक्शन दो पार्ट में होता है, प्रिलिमिनरी और उसके बाद मेंस इंटरव्यू। पहले एक प्रिलिमिनरी ऑनलाइन टेस्ट होता है और उसके बाद मेंस का ऑनलाइन टेस्ट होता है, आखिर में इंटरव्यू होता है। तो पहले प्रिलिमिनरी में क्या होता है, ये कंप्यूटर बेस्ड ऑनलाइन टेस्ट है। इसमें क्या होता है, इसमें आपको घर से एग्ज़ाम देना पड़ता है। टोटल कितना मार्क्स का हम बाद में बताएंगे। प्रिलिमिनरी में क्वालिफाई करने के बाद आपको मेंस देना होता है। मेंस भी ऑनलाइन में होता है, लेकिन ये क्लोज एनवायरनमेंट होता है, आपको एग्ज़ाम सेंटर में जाके एग्ज़ाम देना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं क्वेश्चन पैटर्न कैसा होता है, यानी कि कितना मार्क्स क्वेश्चन पूछा जाता है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले आपका क्वेश्चन में आता है प्रिलिमिनरी टेस्ट, पार्ट वन में होता है और वो आपको घर बैठे देना पड़ता है। टेक्निकल में से सौ क्वेश्चन, जनरल एप्टीट्यूड से पचास क्वेश्चन पूछा जाता है। इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है और बहुत कम टाइम होता है, सिक्सटी मिनट का। तो आप चीटिंग करेंगे घर बैठे ऐसा सोचिए भी मत। इसके आगे जो आता है फाइनल एप्टी फाइनल आपका टेस्ट ऑनलाइन, और वो आपको एग्ज़ाम सेंटर में जाके देना पड़ेगा। इसमें क्या-क्या आता है, इसमें आता है reasoning, aptitude, general agriculture, national economy, computer और पंचायत राज। इसमें नेगेटिव मार्किंग होता है और ये क्लोज्ड एनवायरनमेंट में आपको जाके एग्ज़ाम देना पड़ता है, टफ होता है। इसके आगे आपका इंटरव्यू होता है और सिलेक्शन होता है। पोस्टिंग कहाँ कहाँ होता है, इसका IFFCO का जितना भी ऑफिस है ऑल ओवर इंडिया, वहाँ पे आपका पोस्टिंग हो सकता है। लेकिन मैक्सिमम केसेस में क्या होता है, आपको होम स्टेट में मिल जाता है, लेकिन इसका कोई श्योरिटी नहीं है कि आपको होम स्टेट में मिलेगा ही मिलेगा। मिल जाता है लेकिन मैक्सिमम केसेस में। इसके आगे हम देखेंगे Salary और पर्क्स कितना है, कितना Salary मिलता है। जैसा कि मैंने पहले बताया था, ट्रेनिंग पीरियड में भी आपको Salary मिल जाता है, थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास Salary मिलता है। ट्रेनिंग पीरियड ख़त्म हो जाने के बाद थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास हो जाता है आपका Salary. और इसके साथ बहुत सारे बेनिफिट्स जैसे कि D A, H A add होता है, मेडिकल बेनिफिट बहुत अच्छा मिलता है। आपका प्रमोशन के बाद सेवेंटी थाउजेंड के आसपास Salary हो जाता है। तो IFFCO AGT बहुत ही इंपॉर्टेंट जॉब है, आपको पूरा डिटेल समझ में आ गया होगा। अगर कोई डिटेल मिस हो गया तो मुझे कमेंट में बता दीजिए।